Hello दोस्तों, मेरा नाम है विशाल। आज हम लोग बात करने वाले हैं MUSIC PRODUCTION COURSE UPFILTER DOWNFILTER किस तरह से बनाते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना and press the bell icon. तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, अपना FL Studio open कर लेते हैं। मैंने ओपन कर लिया है, मेक श्योर आप लोगों ने भी ओपन कर लिया होगा। Riser बनाने के लिए हमने क्या करना पड़ता है, सबसे पहले हम लोग चैनल रैक में आकर के एक इंस्ट्रूमेंट ले लेते हैं, कोई भी। मैं इसी पे ले लेता हूँ, रिप्लेस पे जा करके, और मैंने यहाँ पे ले लिया GMS। कोई भी एक प्रीसेट चूज़ कर लेता हूँ, मैं लीड में देखता हूँ, और बुजिन फिफ्थ नंबर का एक बार सुनते हैं इसको। ठीक है, मैंने ये प्रीसेट ले लिया है। राइट क्लिक पियानो रोल, मैं यहाँ पर आ गया। मैं कोई भी किसी भी एक जगह पे नोट लगा लेता हूँ और मैं इसको चार बार तक, फोर बार तक इसको लेकर के जाऊँगा। ये मैं लेकर के आया इसको फोर बार तक। आप देख सकते हैं मैंने सी थ्री पर ये लगाया है। पहले हम लोग इसका साउंड सुन लेते हैं कि किस तरह का साउंड है इसका और क्या टोन है इसकी। मैं प्ले करता हूँ, आप सुन पा रहे हैं जैसे कि कोई गाड़ी वगैरह जाती है उसका साउंड ये दे रही है, दे रहा है यहाँ पे, जैसे कोई ट्रक वगैरह निकलता है करके, तो उस टाइप का साउंड दिखा रहा है, पूरे उसमें सेम साउंड चल रहा है। ऊपर आता हूँ, मैं कहीं पर एक नोट लगाऊंगा, यहाँ देख लेते हैं सी सेवन, सी सेवन पे हम लोग एक नोट लगाएंगे, लेकिन उससे पहले हमें क्या करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे आप देखेंगे ग्रीन कलर की पट्टी दिख रही होगी आपको पियानो रोल की। यहाँ पर आप आएंगे, इसको बोलते हैं स्लाइड। ये आइकन आ रहा है छोटा सा स्लाइड का, इस पे मैं चेक कर दूंगा। इसको मैंने क्लिक कर दिया, आप ये देखेंगे डार्क हो गया है, मतलब सेलेक्ट हो गया है। अब मैं यहाँ पर आकर के इस नोट को लगा देता हूँ। ये मैंने नोट यहाँ पे लगा दिया, एक नोट मैंने लगा रखा है नीचे सी थ्री पे और एक नोट लगा रखा है यहाँ पे। अब आप देखेंगे कि ये धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। तो मैं प्ले करता हूँ इसको, और पहले जो टोन था इसका ये था, और अब जो है इसको लगाने के बाद कहीं पर भी आप इसको लगा सकते हैं। मतलब ये क्या कर रहा है कि ये इस पिच से लेके सी थ्री से लेके सी सेवन तक इस तरह से जा रहा है, यहाँ तक, यहाँ से शुरू होता है और ये यहाँ तक, यहाँ पे आके ख़त्म होता है। इस तरह से एक इनविजिबल लाइन समझ लो इसको आप। तो एक बार फिर सुना देता हूँ मैं आपको। हाँ, अगर आपने इसको यहाँ से हटा दिया है और आप दोबारा इसको कहीं पे कुछ भी लगाते, कोई भी नोट यहाँ पे लगाते हैं, तो ये ध्यान रखना यहाँ पे स्लाइड लगा हुआ आएगा। तो आपको अगर नॉर्मल नोट लगाना है, ऐसे ही लगा हुआ है, तो इसको पहले हटाना पड़ेगा। अब आप जो भी लगाओगे ये नॉर्मल है, लेकिन हमें क्या चाहिए, हमें स्लाइडर लगाना है क्योंकि हम Riser बना रहे हैं। तो मैं इसको ऑन कर लूँगा और यहाँ से अब हम इसको सुनते हैं दोबारा एक बार फिर।
ठीक है, नेक्स्ट एक और बात कर लेते हैं। अब मैं चाहता हूँ कि ये अप से डाउन आए, पहले ये डाउन से अप जा रहा था, मैं चाहता हूँ ये अप से डाउन आए। तो सिंपल क्या करेंगे, इसको नॉर्मल नोट रखेंगे जैसे नीचे वाला रखा था, और इसको हम स्लाइड वाला रख लेंगे नोट, यहाँ पे चेक करके ये रख दिया। अब ये क्या होगा, ये ऊपर से नीचे आएगा। ओके, अब एक बार सुनते हैं। तो इस तरह से अप एंड डाउन फिल्टर्स बनाते हैं। आप ये वाइट नॉइज के साथ इसको लगाएं और अपने सॉन्ग के ड्रॉप में यूज करें। तो ठीक है दोस्तों, कैसा लगा आपको मेरा ट्यूटोरियल? अगर अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना and press the bell icon. Thank you so much, keep supporting, love you all.